Welcome back dear subscribers. तो आज की इस video पर मैं आपको दिखाने वाला हूं capcut में photo editing kaise kar sakte ho। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना, capcut के अंदर photo editing. बेसिकली कुछ दिन पहले capcut में एक अपडेट आया था, तो उस अपडेट के बाद capcut ने अपने ऐप में photo editing का फीचर भी ऐड कर दिया है, जिनका यूज करके आप लाइटरूम मोबाइल photo editing कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना, मैं आपको सिखाया हूं कैसे आप capcut में photo editing कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो photo editing हम capcut ऐप में करने वाले हैं, तो आपके पास एक capcut ऐप होना चाहिए। अगर आपके पास एक capcut ऐप नहीं है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, मैं वहां पे आपको capcut के बारे में बता दूंगा। एंड इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और capcut को यूज करने से पहले आपको किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ेगा। तो मेरे पास सुपर वीपीएन है, इसलिए मैं सुपर वीपीएन को ओपन कर ले रहा हूँ। आपके पास जो वीपीएन होगा आप उसे ओपन कर लेना, उसके बाद कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके कनेक्ट हो जाना। अगर आपके पास वीपीएन नहीं है तो आप कोई सा भी वीपीएन प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद capcut को ओपन कर लेना। एंड हाँ, एक चीज़ हमेशा आप ध्यान में रखना, capcut को यूज करने से पहले आपको किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है, ठीक है। नाउ अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो capcut ने काफ़ी कुछ अपडेट कर दिया है। ओके, इसी में आपको एक फ़ोटो एडिटर का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। आप यहाँ पे क्लिक करके जस्ट अपने फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना जिसे आप एडिट करना चाहते हो। लाइक मैं यहाँ पे एक नॉर्मल सी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद एडिट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपका जो इमेज होगा, फ़ोटो होगा, वो जस्ट यहाँ पे ऐड हो जाएगा, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे और इंटरफेस में आ सकते हो। नाउ अब आपको यहाँ पे सारा टूल्स देखने को मिल जाता है जिसकी मदद से आप अपने फ़ोटो को एडिट कर पाओगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे साइज का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इसके मदद से आप अपने फ़ोटो का जस्ट यहाँ पे साइज को चेंज कर सकते हो, लाइक इस तरीके से, ठीक है। ओरिजिनल वाला ही ज़्यादा बेटर है तो मैं इसे बैक कर देता हूँ एंड ओरिजिनल वाला ही रखते हैं। देन उसके बाद अगर आपको अपने फ़ोटो के ऊपर कोई टेक्स्ट वगैरह ऐड करना है तो काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे आप जस्ट टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना, इसमें आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको स्टाइल्स देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ देख पा रहे हो, लाइक कुछ इस तरीके का आपको स्टाइल देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे नीचे जाओगे तो और भी आपको अलग-अलग तरह के यहाँ पे डिज़ाइन वाले जस्ट आपको फॉन्ट्स या फिर यू बोलो टेक्स्ट देखने को मिल जाएंगे, जिन्हें आप ईजिली यूज़ कर सकते हो। आपको सिर्फ सेलेक्ट करना है कौन सा आपको पसंद आ रहा है, लाइक इस टाइप का अगर पसंद आ रहा है इन्हें आप यूज़ कर सकते हो, इन्हें आप यूज़ कर सकते हो।
जो भी अच्छा लग जाता है जस्ट उसे सेलेक्ट कर लो, जहाँ आपको रखना है आप वहाँ पे इसे रख लेना। लाइक इसे हम यूज़ कर सकते हैं एज अ वाटर मार्क या फिर अपना एक लोगो बनाने के लिए, लाइक ये वाला, ठीक है। नीचे आप जाओगे तो नीचे में और भी आपको यहाँ पे अलग अलग तरह का आपको यहाँ पर टेक्स्ट मिल जाएगा, जो आपको पसंद आ जाता है जस्ट उसे आप सेलेक्ट कर लेना। लाइक मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टाइल, फॉन्ट वगैरह चेंज करने का भी ऑप्शन मिलता है। फॉन्ट अगर आपको बदलना है तो आप यहाँ पे आ जाओ, कोई दूसरा फॉन्ट सेलेक्ट कर लो। लाइक ये वाला काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये भी बढ़िया है, तो इसे मैं रख लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद टेक्स्ट चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करना एंड उसके बाद आप इसका टेक्स्ट को चेंज कर सकते हो, जो भी आपको लिखना होगा। लाइक यहाँ पे मैंने अपना चैनल का ही नाम लिख दिया का Production, ठीक है। उसी तरीके से आपको कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हो। Then उसके बाद आपको जस्ट यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना, जो नीचे वाला टेक्स्ट है उसको अब आप चेंज कर पाओगे, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद नीचे वाला चेंज करना है तो इसे सबसे पहले हटा देना होगा, फिर जो चीज़ आप लिखना चाहते हो वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। डन कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ से ये सब चीज़ें चेंज कर सकते हो। उसके बाद डन करना है, जहाँ रखना चाहोगे आप जस्ट इस तरीके से छोटा करके या फिर जैसा भी सूटेबल लगता है वहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। लाइक ये एडजस्ट हो गया, ठीक है, काफ़ी बढ़िया वाला एक वाटर मार्कर टाइप का बन गया। उसके बाद आप यहाँ पे और भी आपको ऑप्शन मिलते हैं लाइक शेप का। अगर कोई शेप वगैरह आपको ऐड करना है लाइक एरो इस टाइप का, तो इन्हें आप यूज़ कर सकते हो। जहाँ पे भी आपको ऐड करने की रिक्वायरमेंट होगी आप वहाँ पे इसे रख सकते हो। कलर वगैरह चेंज करना है तो आप इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ से स्टाइल में जाना, कलर आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर पाओगे, ठीक है। देन साइज़ छोटा कम ज़्यादा करना है उसे भी आप यहाँ पे कर पाओगे, लाइक कुछ इस तरीके से। ओके, तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे शेप्स ये सबको भी ऐड कर सकते हो। देन उसके बाद आपको यहाँ पे स्टिकर का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो काफ़ी सारे आपको स्टिकर से देखने को मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने जस्ट फ़ोटो में ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जस्ट एक हार्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड डन करते हैं। उसके बाद इधर हम इसे एडजस्ट कर देंगे, ठीक है। आपको जिस भी टाइप का मतलब स्टिकर चाहिए होगा कर लेना। मैं यहाँ पे इस तरीके से एडजस्ट करके बैक कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पे ऐड फोटो का ऑप्शन मिल रहा होगा, इसकी मदद से आप वो फोटो के ऊपर कोई फोटो को यूज़ कर सकते हो। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, देन उसके बाद दूसरा फोटो अगर आप ऐड करना चाहो तो उसे सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हो, जैसे कि ये ऐड हो गया, ठीक है। अब इसे कहीं एडजस्ट करना होगा तो वहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। इवन आप इसका जो बैकग्राउंड है ना उसे हटा भी सकते हो, लाइक कटआउट के ऊपर आप क्लिक करोगे एंड उसके बाद यहाँ से क्विक सेलेक्ट कर दोगे कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे जस्ट ये सेलेक्ट हो जाएगा। या फिर आप इसमें आपको एक ऑटो सेलेक्ट का भी टूल मिलता है, इसका भी यूज़ करके आप यहाँ से कटआउट कर सकते हो। तो ऑटो सेलेक्ट के ऊपर क्लिक कर देना, क्या होगा अच्छे तरीके से ये बिना मेहनत का एक क्लिक में पूरा सेलेक्ट कर लेगा। फिर आप डन कर देना, तो आप देख सकते हो इस तरीके से आप इसका जो बैकग्राउंड है उसे रिमूव कर सकते हो। ओके, नाउ अब इसे हम डिलीट कर देते हैं क्योंकि अच्छा तो नहीं लग रहा है, मैं जस्ट आपको तरीका दिखा दिया कैसे किया जाता है। अब उसके बाद लाइटरूम के जैसा कलर ग्रेडिंग ये सब करने के लिए आपको यहाँ पे एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है, आप इसके ऊपर क्लिक करना, फिर आपको यहाँ पे सारा ऑप्शंस मिल जाएगा। लाइक आप यहाँ पे देख सकते हो आपको हर एक टूल मिल जा रहा है जिससे कि आप कलर ग्रेडिंग कर पाओगे। ओके, तो सबसे पहले आपको यहाँ साइन का ऑप्शन मिलता है, इसे अगर आप इंक्रीज़ करोगे तो ब्राइटनेस वगैरह मतलब जो चीज़ें बढ़नी चाहिए आपके फोटो में उन्हें ये इंक्रीज़ कर देगा। देन ब्राइटनेस से आप यहाँ पे ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद एक्सपोजर को भी आप यहाँ कंट्रोल कर सकते हो, थोड़ा सा कम कर देना, ब्राइटनेस को थोड़ा इंक्रीज एंड एक्सपोजर को डिक्रीज करोगे तो ऐसा एडिट हो जाएगा। देन कॉन्ट्रास्ट का भी ऑप्शन मिल ही जाता है आपको, इसकी मदद से आप क्वालिटी इन्हेंस कर पाओगे। सेचुरेशन को थोड़ा सा इंक्रीज कर देना तो फोटो और बेटर हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्सचर का ऑप्शन मिलता है, इसे इंक्रीज़ करने से क्वालिटी काफ़ी बढ़ जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से, बट ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करना है, ठीक है। इसे एंड शार्पन को इंक्रीज़ कर देने का थोड़ा थोड़ा, तो आप देख पाओगे क्वालिटी काफ़ी इन्हेंस हो चुका है। ओके, उसके बाद स्ट्रक्चर का भी सेम काम है, ये भी आपका जो क्वालिटी है उसे इन्हेंस करने में काम आता है। अगर इसे आप डिक्रीज़ करोगे आपका जो फेस है ना वो स्मूथ हो जाएगा, आप यहाँ देख पाओगे, ठीक है। इंक्रीज़ करोगे तो क्वालिटी बढ़ेगी, डिक्रीज करोगे तो स्मूथ हो जाएगी। तो जो आपको रिक्वायर्ड होगा कर लेना। हाईलाइट को अगर अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, लाइक कम करने पर अच्छा लग रहा है तो कम रखते हैं। उसके बाद टेम्परेचर वगैरह भी आपको यहाँ मिल जाता है, तो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट करके डन कर लेना, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके का हमारा जो फोटो वो एडिट हो गया। बाकी आपको यहाँ पे एक फ़िल्टर का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी सारे यहाँ फ़िल्टर देखने को मिल जाएंगे। इनमें से किसी को भी यूज़ कर सकते हो जो आपके फ़ोटो के ऊपर अच्छा लगता है। लाइक मैं इसी को रख लेता हूँ, या फिर नाइट में आप आओगे तो और भी आपको डिफरेंट डिफरेंट मिलेगा, जैसे कि ये वाला आप देख पा रहे हो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। आप यहाँ से इसका इंटेंसिटी वगैरह को भी कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे कि इसको हम कम करते हैं तो इतना अप्लाई हो रहा है इफेक्ट, ज़्यादा करेंगे तो इतना हो रहा है, ठीक है। तो मैं इसे कुछ इतना रख लेता हूँ, परफेक्ट लग रहा है, देन डन कर लेते हैं। उसके बाद बैकग्राउंड का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर आप आके बैकग्राउंड को कोई कलर चेंज कर सकते हो आप। ओके, बैकग्राउंड मीन्स व्हाट, कोई भी कलर आप सेलेक्ट करोगे ना, देन डन करोगे, और अगर साइज़ को आप यहाँ पे कम ज़्यादा करते हो तो वो कलर आ जाएगा, लाइक आप देख सकते हो। बट ओरिजिनल ही बेटर है, सो ओरिजिनल को ही हम रखते हैं एंड डन कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत ही ईजिली हम अपने फ़ोटो को एडिट कर पा रहे हैं, सारा टूल्स में मिल जा रहा है। ओके, तो इस तरीके से आपको capcut में Photo Editing कर सकते हो। अब इसे अपने डिवाइस में सेव करने के लिए एक्सपोर्ट के ऊपर आपको क्लिक करना, फिर यहाँ पे आपका ये जो फोटो होगा वो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जस्ट आपको डन कर देना, आपके डिवाइस में सेव हो जाएगा। ओके, आई होप आपको ये जो इन्फॉर्मेशन वो पसंद आए हो, और मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।